सो आज मैं आपको बताऊंगा कैसीन प्रोटीन के बारे में कि कैसीन प्रोटीन क्या है कहां से बनता है क्या आपको लेना चाहिए जो आज की जो हमारा टापिक है सबसे पहले कैसम प्रोटीन कहां से बनता है डूअज से वैर प्रोटीन और कैसम प्रोटीन दोनों वार यह लोग स bilang है यह मलक बेस्ट प्रोटीन यह अंचू मालूम है कि जब आप जब पनीर बनाते हैं तो वह जो liquid होता है और जो solid clumps होते हैं तो वह cottage cheese होता है आपको मालू है cottage cheese के अंदर casein protein होता है So casein protein slow digesting protein है जो आपकी body को protein provide करता है लगभग 7-8 hours तक और जो whey protein है वो fast digesting protein है जो instant protein provide करता है आपकी body को, आपके muscle tissue को So casein दूद से बनता है, whey protein भी दूद से बनता है Casein slow digesting protein है, whey protein fast digesting protein है अब आपको लेना चाहिए कि नहीं, ये depend करता है आपके goal के उपर अगर आप low calorie diet के उपर है तो आपको मालू है कि आपकी body muscle को break करकर fuel provide करती है, क्योंकि low calories diet में अगर आपकी protein intake कम हो तो आपकी body जो आप muscle को break करती है और आपको energy provide करती है जो गलत है, जो सही नहीं है, जो लोग muscle build करना चाहते हैं, उनकी लिए बिलकुल सही नहीं है Muscle tissue को break करकर energy provide करना is bad Fat, जो stored fat है, उसको break करकर energy आपको चाहिए, ना कि आपके muscle को Right, so, casein protein रात के समय, रात सोने से पहले तक थर्डी मिन्स बफोर बेल, casein protein is very effective Very, very effective So, ताकि जब आपकी बॉड़ी अगले आठ से दस घंटे तक आपकी बॉड़ी कोई nutrient नहीं मिलेगा आपको मालम है, you are sleeping mode Right, but your body needs nutrient So, casein provide क्या करता है, slowly आपके blood stream में amino acid provide करता है आपको मालम है, protein को break करकर amino acid बनते हैं Amino acid आपके blood के अंदर जाता है और आपको provide करता है nutrients So, रात जब आप सोते हैं That time, जो casein protein है, it's a slow releasing protein वो आपके blood के अंदर protein और amino acid supply करता रहेगा ताकि आपकी body catabolic में ना जाए आपकी body anabolic में रहे क्योंकि आपकी body की जो growth होती है Even fat loss, muscle growth, whatever आपके बाल तक जो grow करते हैं जब आप सोते हैं उस समय जब आप सो रहे होते हैं आपकी body उससे में grow होती है तो यह आपको मालू होना चाहिए इसलिए बहुत ज़रूरी है कि सोने से पहले आप क्या खाया आपने क्या आपने ड्रिंक किया बहुत ही ज़रूरी है क्यास है क्याद ज़रूरी होना यह वाँने में ज़रणे क्यास क्या थर्यूर ग्रेक ज़ररूर्वफ वणिंड-टर नहीं ज़र क्यास नहीं लेन॑ जब खायद झालूरी तट इस आपने रहे हों क्यास ञोक्सम्हान ट्राइश जफिस्टीज उसके अंदर a very good supplement for advanced people, for athletes, a sportsman or people who have serious goals, they can add this supplement otherwise you can add cottage cheese and yogurt, 30 minutes before you sleep, I hope you got the answer